Hi friend, welcome back to my channel. मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए स्ट्रॉबेरी की चेन बनाने के लिए लाई हूँ। तो देखिए फ्रेंड, उसे बनाने के लिए मैंने ये ग्रीन कलर का ऊन और ये रेड कलर का ऊन और ये कॉटन दस नंबर की क्रोशिया और सीज़र और सुई धागा ले लिया है। तो चलिए हम स्ट्रॉबेरी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, इस तरह से हमने हमें रेड कलर ऊन ले लेना है और उसे इस तरह से क्रोशिया के ऊपर रख लेना है। फिंगर के ऊपर रख के देखिए हमें एक ऐसे नॉट लगा लेना है इस तरह से। और अब हमें इसमें पफ बनाना है फ्रेंड। देखिए इस तरह से हमें ऐसे ही ऊन को ढीला कर देना है और ऐसे ही हमें इसमें फोर टाइम ऐसे ही देखिए ऊन को लपेटना है जिससे ये पफ बन जाए। इसके ऊपर देखिए हम फिंगर रख लेंगे ताकि छोटा और बड़ा ना हो जाए। देखिए ये हमने फोर टाइम कर लिया है। अब इसमें हम इस तरह से नॉट लगा देंगे और फिर देखिए फिर ऐसे ही फोर टाइम करेंगे, one two three and four. ये देखिए हमने फोर टाइम फिर से ऐसे ही कर लिया है। अब फिर हम ऐसे ही पफ बना लेंगे। फिर इसी प्रोसेस से फिर हम ऐसे ही करेंगे, वन टू थ्री फोर। फिर ऐसे ही हमें पफ बना लेना है। फिर देखिए हम ऐसे ही एक बार फिर से करेंगे, one two three and four. ये देखिए हमने फिर से ऐसे ही फोर टाइम कर लिया है। अब फिर हम यहाँ पे पफ बना लेंगे और देखिए इस तरह से हमें ऊन को ढीला कर लेना है। और ये जो हमने यहाँ पे देखिए नॉट लगाया था, इस धागे को हमें इस तरह से खींच देना है, ऐसे टाइट करके। ये जो धागा खींचा था इसे हमें टाइट कर लेना है। और यहाँ पे जो हमने थ्री चैन बनाया था फ्रेंड, उसी में हमें इस तरह से देखिए ज्वाइन कर देना है। इस तरह से देखिए हमने ज्वाइन कर लिया है। अब इसे हमें इस तरह से देखिए ऐसे बाहर की तरफ खींच के ऐसे सीधा कर देना है। देखिए फ्रेंड, ये जो हमने यहाँ पे देखिए फिर से हमें वन टू ऐसे टू चैन बनाना है। और फिर जो हमने ये पफ बनाया है उसके जो बीच में देखिए जो गैप है उसी में हमें ऐसे ही one two three and four, देखिए फोर टाइम फिर से ऐसे करके पफ बना लेना है। और फिर देखिए फिर उसी में फिर एक बार हमें ऐसे पफ बनाना है, one two three and four. एक लूप में हमें टू टाइम ऐसे ही पफ बनाना है फ्रेंड, इस तरह से। फिर देखिए एक चैन बना लिया हमने। और फिर हम देखिए नेक्स्ट जो ये फर्स्ट पफ है इसे हमें स्किप करके नेक्स्ट वाले जो चैन बनाया था हमने उसमें ऐसे इस तरह से one two three and four, ऐसे देखिए फोर टाइम ऊन को इस तरह से लपेट के पफ बना लेना है। अब फिर उसी लूप में हमें फिर से देखिए वन टू थ्री एंड फोर, उसी जगह पे फिर से हम एक बार पफ बना लेंगे और फिर हमें एक चैन बनाना है और फिर हम एक जो नीचे पफ बनाए हैं उसे स्किप करेंगे। फिर इस तरह से वन टू थ्री एंड फोर, देखिए इस तरह से फिर हम एक पफ बना लेंगे और फिर इसी में हम एक बार फिर से पफ बनाएंगे। तो देखिए नीचे हमने फर्स्ट लाइन में फोर पफ बनाया था और सेकेंड लाइन में हम एट पफ बना के फिर आपको दिखाते हैं। एट, एट पफ बना लिया है और यहाँ पे जो हमने चैन बनाया था फ्रेंड, उसी में इस तरह से देखिए हमें इसे ऐसे ज्वाइन कर देना है। देखिए इस तरह से हमने ज्वाइन कर लिया है। अब फिर देखिए यहाँ पे हमें ऐसे ही सेंटर में आ जाना है इस तरह से, जहाँ पे हमने चैन बनाया था एक, वहाँ पे इस तरह से देखिए सेंटर में आ जाना है। और फिर इस तरह से वन टू टू चैन बनाना है और फिर देखिए ऐसे ही one two three and four, देखिए फोर टाइम ऐसे करके फिर एक पफ बनाना है। फिर उसी लूप में फिर से ऐसे ही one two three and four, देखिए फोर ऐसे कर, देखिए यहाँ पे हमने टू पफ बना लिया है। और फिर हमें यहाँ पे चैन नहीं बनाना है फ्रेंड। नेक्स्ट जो हमने यहाँ पे देखिए नीचे चैन बनाया था उसमें हमें फिर से ऐसे ही वन टाइम पफ बनाना है एक बार इस तरह से। देखिए फोर टाइम हमने ऐसे करके पफ बना लिया। अब फिर देखिए यहाँ पे हमें टू टाइम पफ बनाना है। इस जगह पे हम टू टाइम बनाएंगे, one two three and four. देखिए इस तरह से हमने अटैच कर लिया। अब फिर देखिए उसी लूप पे उसी जगह पे हमें फिर से ऐसे ही one two three and four ऐसे हमने पफ बना लिया। अब फिर नेक्स्ट में देखिए यहाँ पे हमें एक लूप में हमें टू टाइम ऐसे ही पफ बनाना है, फिर एक बार हमें एक बार, फिर ऐसे दो बार, फिर एक बार, इसी प्रोसेस से हमें ये लाइन बना के कंप्लीट करना है। सेम उसी प्रोसेस से मैंने फर्स्ट में टू, फिर वन, फिर टू, फिर वन, इसी प्रोसेस से बना के ये लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए हम इस तरह से नॉट लगा देंगे।
और फिर यहाँ पे देखिए हमें ऐसे सेंटर में आ जाना है इस तरह से एक नॉट लगा के। और फिर यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बनाना है। और फिर देखिए इस तरह से हमें पफ बना लेना है, one two three and four. ये देखिए इस तरह से हम पफ बना लेंगे। फिर ऐसे ही नेक्स्ट लूप में वन टू थ्री फोर ऐसे फिर से हम पफ बना लेंगे। फिर ऐसे ही इस लाइन में देखिए फ्रेंड हमें हर एक चैन में एक एक बार ही पफ बनाना है। फ्रेंड सेम उसी प्रोसेस से मैंने ये लाइन बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए जो हमने चैन बनाया है उसी में इस तरह से हमें इसे अटैच कर लेना है। देखिए ज्वाइन, तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे हमने ज्वाइन कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से हमें सेंटर में आ जाना है और फिर यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बनाना है। और फिर इस तरह से one two three and four, four puff बना के फोर टाइम ऐसे ही बना के एक पफ बना लेना है और फिर लॉक कर देना है। फिर इसी प्रोसेस से फ्रेंड फिर नेक्स्ट लूप में हमें ऐसे ही one two three and four ऐसे फोर पफ बनाना है। जैसे मैंने नीचे का लाइन बनाया था फ्रेंड सेम उसी प्रोसेस से हमें ये लाइन भी बना लेना है। उसी प्रोसेस से मैंने ये लाइन बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे जहाँ हमने चैन बनाया है फ्रेंड उसी में हमें इस तरह से देखिए इसे लॉक कर देना है। और फिर देखिए हमें ऐसे ही वन वन टाइम ऐसे सिंगल क्रोशिया ऐसे ही करते जाना है। इस तरह से देखिए ऐसे ही हमें सिंगल इस तरह से ऐसे ही देखिए हमें सिंगल क्रोशिया करना है। जो हर एक पफ के बीच में देखिए फ्रेंड स्पेस है, उसी स्पेस में इस तरह से हमें देखिए सिंगल क्रोशिया करते जाना है। इस तरह से ये देखिए इस तरह से हम सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। इस तरह से हर एक स्पेस में हमें इस तरह से देखिए ऐसे ही सिंगल क्रोशिया करते जाएंगे। तो ये देखिए ये जो हमारा लूप ये जगह है ये ऐसे ही बंद हो जाएगा। ये देखिए अब इसके बाद देखिए इस तरह से हमें ऊल को खींच लेना है फ्रेंड और इसमें हमें इस तरह से कॉटन देखिए कॉटन को ऐसे डाल देना है इसके अंदर से, देखिए दबा देना है। और फिर देखिए इस तरह से हम फिर जैसे हमने फर्स्ट लाइन में ऐसे सिंगल क्रोशिया किया है, सेम उसी प्रोसेस से हम ऐसे फिर से ऐसे सिंगल क्रोशिया करके इस, इसको पूरा अच्छी तरह से ढक देंगे ताकि ये खुला ना रहे। इस तरह से देखिए ऐसे ही टाइट करके हमें अब यहाँ पे देखिए इस तरह से हमें इसे ऐसे ही ढक देना है। देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से इसका स्पेस जितना भी था हमने ऐसे ही वन वन टाइम ऐसे ही सिंगल क्रोशिया करके और फिर देखिए यहाँ पे ऐसे नॉट लगा देना है। नॉट लगाने के बाद हमने यहाँ पे ऊन को कट कर लिया है इस तरह से। यहाँ पे हमें ऐसे ग्रीन कलर का ऊन इस तरह से रख लेना है और इस तरह से देखिए हमें इसमें ऐसे ही नॉट लगाना है एक इस तरीके से। और देखिए अब हम इसमें वन टू ऐसे टू चैन बना लेंगे और फिर हमें वन वन टाइम इसमें ऐसे ही देखिए डबल क्रोशिया करना है। एक दो तीन चार पाँच ग्यारह एंड बारह। देखिए यहाँ पे हमने ट्वेल्व टाइम ऐसे ही डबल क्रोशिया कर लिया है इस तरह से। अब इस तरह से देखिए ऊन को हमें ढीला करके छोड़ देना है और ये जो हमने यहाँ पे देखिए नॉट लगाया था उस धागे को हमें इस तरह से खींच लेना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड हमें इस तरह से ऐसे ही एक नॉट लगा देना है। इसे देखिए जैसे ये गोला बन जाए इस तरह से। और फिर देखिए हमें वन टू ऐसे टू चैन बनाना है, टू थ्री फोर फाइव ऐसे फाइव चैन बना लेना है फ्रेंड। फिर हमें एक फर्स्ट चैन को छोड़ के सेकेंड चैन में ऐसे ही हमें देखिए नॉट लगाना है पहले इस तरह से। फिर थर्ड वाले में इस तरह से देखिए हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे ही। उसके बाद हमें टू टाइम्स डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए वन, फिर ऐसे ही नीचे एक बार नीचे टू, ऐसे ही देखिए हमने टू टाइम्स यहाँ पे डबल क्रोशिया कर लिया। अब इसके बाद हमें एक चैन छोड़ के फ्रेंड दूसरे चैन में हमें इस तरह से इसे ज्वाइन कर देना है ऐसे ही।
अब फिर देखिए यहाँ पे हमें one two three four five ऐसे फाइव चैन बनाना है। फिर फर्स्ट चैन को छोड़ के सेकेंड चैन में हमें इस तरह से देखिए ऐसे ही नॉट लगा देना है। फिर उस दूसरे नंबर चैन में इस तरह से हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। फिर थर्ड नंबर में हमें इस तरह से देखिए डबल क्रोशिया, फिर ऐसे ही एक बार फिर से डबल क्रोशिया, ऐसे टू टाइम हमें डबल क्रोशिया कर लेना है। फिर हमें एक चैन छोड़ के दूसरे नंबर चैन में इस तरह से ज्वाइन कर देना है। इस तरह से सेम इसी प्रोसेस से फ्रेंड हम ऐसे ही आगे बना के फिर आपको दिखाते हैं। सेम उसी प्रोसेस से मैंने सिक्स पत्ती बना लिया है। अब लास्ट में देखिए इस तरह से हमें इसे ज्वाइन करके ऐसे ही फिर एक चैन बना के उनको कट कर देना है इस तरह से। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो लास्ट में हमने जो ये हमने नॉट लगा के धागा खींचा था उस धागे को और जो हमने यहाँ पे अभी कट किया है उस धागे को, इन दोनों धागे को ऐसे बैक साइड से हमें देखिए ऐसे नॉट लगा देना है ताकि ये खुले नहीं इस तरह से। और फिर हमें ऊन को कट कर लेना है इस तरह से। और ये देखिए ये हमारा पत्ती बन गया है। ये मैंने सुई में धागा डाल के ले लिया है। अब इस तरह से हमें स्ट्रॉबेरी के ऊपर ये पत्ती को ऐसे रख लेना है और इस तरह से देखिए हमें सुई और धागे की हेल्प से इसे अटैच करना है इस तरह से। देखिए ऐसे ही हमें नीचे से ऐसे डाल के अच्छे से सिलाई कर देना है जिससे ये खुले नहीं। देखिए इस तरह से हमें चारों तरफ से इसे अच्छे से सिल लेना है जिससे ये अच्छे से इसमें अटैच हो जाए। देखिए फ्रेंड, इसी तरह से हम मैं चारों तरफ से आपको इसमें सिल के फिर आपको दिखाती हूँ। सेम उसी प्रोसेस से मैंने इसमें ऐसे चारों तरफ से इस पत्ती को सिल लिया है। हमें हैंग करने के लिए बनाना है तो इस तरह से हमें क्रोशिया को ऐसे ही एक जो हमने डबल क्रोशिया बनाया है उस उसी में से इस तरह से देखिए ऐसे ऊन को बाहर कर लेना है इस तरह से। और इसमें देखिए हमें ऐसे नॉट लगा देना है ऐसे वन और ये टू, ऐसे टू टाइम्स देखिए हमने नॉट लगा लिया है इस तरह से। अब इसी में देखिए हम चैन बनाएंगे वन टू थ्री Three, four, five, six, seven, eight, हमने सेवनटीन चैन बना लिया है। अब ये जो हमने जहाँ पे देखिए फ्रेंड, नीचे हमने जहाँ से इसे जॉइंट किया है उसी में हमें इसे इस तरह से फिर से ऐसे जॉइंट कर देना है। देखिए इस तरह से हमें इसे खींच के और फिर इसमें हमें इस तरह से ऐसे नॉट लगा देना है। वन टू, ऐसे टू टाइम not लगा के फिर देखिए हमें इस तरह से ऊन को कट कर लेना है और फिर ऐसे ही एक बार फिर से ऐसे ही नॉट लगा देना है। देखिए फ्रेंड, ये जो एक्स्ट्रा ऊन है इसे हमें इस तरह से कट कर लेना है। और ये देखिए हमने बहुत ही अच्छे से देखिए इसमें सेवनटीन चैन बना के इसे हैंग करने के लिए ऐसे बना लिया है। बहुत ही प्यारे डिज़ाइन का स्ट्रॉबेरी कीचेन बन के रेडी हो गया है। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो फ्रेंड तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये स्ट्रॉबेरी कैसा लगा। और मेरे चैनल PRIETY MISHRA CRAFTS को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।